तो अगर आपका भी battery inverter या यूपीएस से रिलेटेड बिजनेस है तो ये accounting and billing software आपके लिए बेस्ट है, जैसा कि आपको पता है। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि इस सॉफ्टवेयर में Master Entry हम कैसे करते हैं। Master Entry में मैं आपको बेसिकली आज कंपनी इंफॉर्मेशन से रिलेटेड चीज़ें बताने वाला हूं, तो उसको हम प्रैक्टिकली देखेंगे, स्टेप बाय स्टेप देखेंगे, इसलिए वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखिएगा। और एक चीज़ आपको जरूर कहूंगा कि अगर अभी तक आपने Digit24 चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, बेल आइकन को भी दबा दीजिए, सो that ऐसे लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन आपको हमेशा मिलते रहे। तो Master Entry करने के लिए देखिए आपको सबसे पहले यहाँ पर आपको लेफ्ट साइड में दिख जाता है Master Entry का फॉर्म, जस्ट आपको इस वाले बटन पे क्लिक करना है। बहुत ही सिंपल और सरल सॉफ्टवेयर है और फीचर्स तो इसमें इतने सारे कि ये इंडिया का बेस्ट सॉफ्टवेयर है। तो चलिए सबसे पहले हम Master Entry पे ऐसे क्लिक कर लेंगे। देखिए यहाँ पर बहुत सारे टैब्स हैं, तो इसमें से मैं आपको almost company information, category, sub category, unit master, tax category, tax type तक आपको सारी चीज़ें एक एक करके बताता हूँ एकदम सरल तरीके से। तो सबसे पहले देखिए कंपनी इंफॉर्मेशन आता है, जस्ट आपको इस पर क्लिक कर देना है। अब आप जैसे ही कंपनी इंफॉर्मेशन पर टिक मार्क करते हैं तो ये कंपनी मास्टर का आपके सामने पेज ओपन होता है। बस आपको सारी डिटेल्स यहाँ पर फिलअप कर देनी है, क्योंकि ये सबसे स्टार्टिंग पॉइंट होता है। जब आप सॉफ्टवेयर लेते हैं तो सॉफ्टवेयर में सबसे पहले आपको अपने बारे में चीज़ें इनपुट करनी होती है, उसी के अकॉर्डिंग इनवॉइस सब कुछ जनरेट होता है। तो चलिए ये कंपनी इन्फॉर्मेशन में हम सबसे पहले एक एक करके सारे डिटेल्स को फिल करते हैं। उससे पहले एक चीज़ और आपको बता दूं कि देखिए अगर आप battery, inverter और यूपीएस से रिलेटेड बिजनेस कर रहे हैं तो मे बी आप मैन्युफैक्चरर हो सकते हैं या फिर डिस्ट्रीब्यूटर, होलसेलर या रिटेलर, कोई सा भी आपका पोजीशन है, आप किसी भी प्रोफाइल में वर्क कर रहे हैं, चाहे वो डिस्ट्रीब्यूशन का हो या फिर आप एक रिटेलर ही क्यों ना हो, ये सॉफ्टवेयर आपके लिए कंपैटिबल है। और इसमें आप ऐसा भी हो सकता है कि आप डुअल या फिर आप मान लो कि डिस्ट्रीब्यूशन का भी काम करना चाहते हो, होलसेल भी करना चाह रहे हैं, रिटेल भी करना चाह रहे हैं, सारी चीज़ें इसी सॉफ्टवेयर से पॉसिबल है। देखिए बेसिकली आप ये accounting and billing software जब आप लेते हैं तो यहाँ से स्टॉक मेंटेन करना हो, sale, purchase, expiry, breakage, warranty, guarantee, even battery का सीरियल नंबर ट्रैक करना हो, सब कुछ आसानी से मेंटेन कर सकते हैं। इसलिए ये सॉफ्टवेयर आपके लिए बेहतर हो जाता है। तो फिलहाल देखिए सबसे पहले हमारे पास कंपनी का नेम आ रहा है, तो जो भी आपके स्टोर का नेम होगा वो चीज़ यहाँ पे हम डालेंगे। जैसे यहाँ पे Digit24 battery and inverter house है। फिर नेक्स्ट आता है एड्रेस, तो जो भी आपका एड्रेस है वो हम यहाँ पे मेंशन कर देंगे। फिर सिटी, स्टेट, कॉन्टैक्ट नंबर और ईमेल आईडी, ये बहुत ही सिंपल होता है, आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे इनपुट कर सकते हैं। नेक्स्ट इसके बाद पार्ट आता है जीएसटीएन का, तो जो जीएसटी नंबर आपने ले रखा है वो आपको यहाँ डाल देना है। अगर आपकी कोई प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है तो उसका सिन नंबर होता है जो कि आप यहाँ पे दे सकते हैं। और वेबसाइट वेरी इंपॉर्टेंट, आपका अगर कोई वेबसाइट है तो वो भी आप यहाँ पर एंटर कर सकते हैं, लेकिन अगर वेबसाइट नहीं है तो आप यहाँ पर इसको ब्लैंक छोड़ सकते हैं। जैसे हम लोगों ने ब्लैंक छोड़ा हुआ है, लेकिन चलिए हम यहाँ पर अपनी वेबसाइट यहाँ पर मेंशन कर देते हैं www.digit24.in। सेम इसी तरीके से अगर आपके पास वेबसाइट है भी नहीं तो भी आप हमें कांटेक्ट कीजिए, क्योंकि हम आपके लिए सॉफ्टवेयर तो देते ही है, साथ ही साथ हम आपको डिजिटल मार्केटिंग भी करके देते हैं, वेबसाइट सर्विस भी प्रोवाइड कराते हैं। जिस भी एरिया और लोकेशन में आपका battery inverter यूपीएस का बिजनेस है, वहाँ पर कस्टमर्स ज़्यादा से ज़्यादा कैसे पहुँचेंगे, सारी सर्विसेज एक जगह पे अवेलेबल है, इसलिए आप हमें कांटेक्ट ज़रूर करें। और मैं तो हमेशा आपको कहता हूँ कि देखिए, अगर आप कोई सा भी बिजनेस कर रहे हैं तो बिजनेस को कंप्यूटराइज करना ज़रूरी है। आपको एग्जैक्टली पता होना चाहिए कि क्या प्रॉफिट एंड लॉस आ रहा है, क्या हमारा एक्चुअल स्टॉक बचा हुआ है। तो ये सारी चीज़ें मेंटेन करने के लिए आपको डिजिटलाइजेशन चाहिए और उसके लिए आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। एनीवे anyway, यहाँ पर जो आपका बैंक इन्फॉर्मेशन है, जो आपके कंपनी का बैंक इन्फॉर्मेशन है, वही आप यहाँ पर इनपुट करें और इस तरीके से आपका कंपनी का जो मास्टर है, जो फर्स्ट फेज है, वो क्रिएट हो जाता है। नीचे में देखिए लोगों का ऑप्शन है, तो जाहिर सी बात है हर एक शॉप का, हर एक का जो भी अपना धंधा कर रहे हैं, बिजनेस कर रहे हैं, सबका अपना अपना एक लोगो होता है। तो आप यहाँ पे लोगो पे जस्ट ब्राउज बटन पे क्लिक करेंगे और आप अपने कंप्यूटर से अपना लोगो डाउनलोड करके लगा सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे करेंसी सिंबल ऑटोमेटिकली रुपीस का बन करके आएगा, लेकिन मैं आपको बता दूं कि चूंकि हम ये सॉफ्टवेयर इंटरनेशनली यूज़ कर रहे हैं तो अदर कंट्रीज़ में हम आपके अकॉर्डिंग, आपके कंट्री के अकॉर्डिंग यहाँ पे करेंसी सिंबल क्रिएट करेंगे। बारकोड का ऑप्शन ऑलरेडी सॉफ्टवेयर में दिया हुआ है। एंड्रॉयड एप्लीकेशन का भी अभी हम सिस्टम लेकर के आ गए हैं आपके लिए। ये बहुत इंटरेस्टिंग है, हमने ये फीचर अभी इम्प्लीमेंट कर दिया है, उसका भी डेमोन्स्ट्रेशन मैं बहुत जल्दी आपको दिखाने वाला हूँ कि मोबाइल फ़ोन से इस billing software को आप कैसे मेंटेन कर सकते हैं। इवन कस्टमर का ऑर्डर लेना हो, स्टॉक देखना हो, आप घर बैठे अपने आराम से मोबाइल फ़ोन से सारी चीज़ें ऑपरेट कर सकते हैं। इवन आपका कोई सेल्स पर्सन है और वो अगर बाहर जा कर के ऑर्डर लेना चाहता है या दु-, आपकी दुकान में ही या फिर आपके कंपनी में ही कहीं से ऑर्डर लेना चाहता है, तो वो अपने मोबाइल फ़ोन से ऑर्डर लेगा और सारा डेटा सिंक्रोनाइज होगा सॉफ्टवेयर में। तो ये सब कमाल के फीचर्स हमारे सॉफ्टवेयर में है जो कि आप यहाँ से मेंटेन कर सकते हैं। उसके बाद ये जो एडमिन कोड है ये मेंटेन करेंगे। अब एक चीज़ और है कि हो सकता है कि आपके अलग-अलग कंपनीज हो, अलग-अलग, अ, लाइक आपका काम करने का तरीका हो, जीएसटी, नॉन जीएसटी, तो सारी चीज़ें इसी सॉफ्टवेयर से मेंटेन हो जाएगा। एनीवे ये सारा कुछ डालने के बाद जस्ट आपको सेव बटन पे क्लिक करना होता है। एक चीज़ आपको और बता दूं कि जैसे ही सेव कीजिएगा, देखिए सक्सेसफुली सेव्ड का मैसेज आएगा। और ये सॉफ्टवेयर ना एकदम कंप्लीट सॉफ्टवेयर, कोई बग्स की तो कोई बात ही नहीं है, तो इसलिए सॉफ्टवेयर आप आराम से ले सकते हैं। देखिए दूसरा जो ऑप्शन है यहाँ पे इन्वेलप प्रिंट का है, एक बार इस पर क्लिक करते हैं और ये देखिए इन्वेलप प्रिंट का ऑप्शन। इन्वेलप प्रिंट पे जैसे ही क्लिक करेंगे ना, आपके सामने ये देखिए ये इन्वेलप ऐसा बन करके आ जाएगा। अब इस इन्वेलप को आप चाहे मेल कर लो, व्हाट्सएप कर लो या फिर इसका पीडीएफ कर लो, आपको ये सारे ऑप्शन एक जगह पे मिलने, मिल जाएगा। अब इसको अगर आपको प्रिंट करना है, जस्ट सिंपली प्रिंट बटन पे क्लिक कीजिए, आप इसको प्रिंटर लगा करके इसको डायरेक्टली आप प्रिंट कर सकते हैं। नेक्स्ट ऑप्शन है पीडीएफ का। आप डायरेक्टली पीडीएफ पे क्लिक कीजिए, देखिए ये पीडीएफ का फाइल बन करके आ जाएगा और आप यहाँ से अपना पीडीएफ सेव कर सकते हैं। तो इतना आसान है। सेम इसी तरीके से आप ईमेल या फिर WhatsApp भी कर सकते हैं। तो एनीवे anyway, ये तो हो गया हमारा कंपनी इंफॉर्मेशन, कंपनी मास्टर से रिलेटेड इंफॉर्मेशन, जो कि सबसे पहले हम सॉफ्टवेयर में इंप्लीमेंट करते हैं। उसके बाद नेक्स्ट जो हमारा ऑप्शन आता है वो आता है कैटेगरी का। तो यहाँ पर हमने अलग अलग कैटेगरी बना लेने होते हैं। तो जैसे जनरली आपका जो बिजनेस है, जो स्पेशली battery और Inverter का बिजनेस करते हैं, तो उनके लिए battery, Inverter और यूपीएस। अब इसमें आप स्टेबलाइजर का भी काम कर रहे हो, कुछ और भी काम कर रहे हैं, बस आपको न्यू बटन पे क्लिक करना है और यहाँ से आप कैटेगरी नेम डाल सकते हैं। तो ये है कैटेगरी का ऑप्शन। और कैटेगरी में देखिए एक इंपॉर्टेंट चीज़ है कि अगर इस पर अगर आप डबल क्लिक करोगे और battery का भी कोई इमेज आप डालना चाहते हैं तो जस्ट ब्राउज पे क्लिक कीजिए, तो उस कैटेगरी का इमेज यहाँ पर शो होगा। क्योंकि हमने आपको बोला कि हम फर्स्ट टाइम लेकर के आए कि आप कैटेगरी वाइज भी यहाँ पर एंट्री कर सकते हैं, इमेज वाइज उसको सेल कर सकते हैं। तो दैट्स वाई यहाँ पर आपको कैटेगरी का ऑप्शन मिल जाता है। नेक्स्ट आता है सब कैटेगरी, और इसे आप ब्रांड भी बोल सकते हैं। तो ब्रांड कहने का मतलब क्या है कि चलो मैं आपको करके दिखाता हूँ। ये न्यू बटन पे क्लिक करा, यहाँ पे सब कैटेगरी ब्रांड का नाम देना। तो अगर आप battery Inverter का काम कर रहे हैं तो यार कुछ ब्रांड है, कंपनी है जिसको हम जानते हैं, लेकिन आप जिस बिजनेस में काम कर रहे हैं, जिस ब्रांड के साथ काम कर रहे हैं, उनका नाम यहाँ पे डालेंगे। तो जैसे मान लो कि आप एक्साइड, ल्यूमिनस और ऐसे बहुत सारे ब्रांड हो सकते हैं, तो सबका नाम डाल के रखेंगे तो फ़ायदा क्या होगा कि आपको एग्जैक्टली पता होगा at the end of the day कि मेरा किस कंपनी के साथ मेरा क्या आ, काम चल रहा है, कौन सा कंपनी का ज़्यादा सेल हो रहा है, कौन सा कस्टमर ज़्यादा डिमांड करता है। और इवन इसके साथ ये भी पता कर सकते हैं कि जो कस्टमर आपसे प्रोडक्ट ले रहा है किसका फ्लो ज़्यादा है या कम है, किससे ज़्यादा आपको मार्जिन आ रहा है, प्रॉफिट आ रहा है, ये सब चीज़ें आप मेंटेन करके रख सकते हैं। तो इसलिए तो मैं हमेशा कहता हूँ कि जब भी कोई भी बिजनेस पर्सन जब billing software यूज़ कर रहा है तो वो हर एक चीज़ को प्रॉपर वे में ट्रैक करे, तभी तो सॉफ्टवेयर का बेनिफिट है, इसलिए तो आप सॉफ्टवेयर ले रहे हैं। एनीवे anyway, हमने यहाँ पे एक्साइड लिखा है। अब यहाँ पे जैसे ही आप एक्साइड के बाद नीचे टैब बटन पे क्लिक करोगे ना तो आपको कैटेगरी ऑप्शन आ जाएगा। तो एक्साइड का battery आता है तो हमने battery सेलेक्ट कर लिया। अब इसी तरीके से यहाँ पर देखिए सर्च बाय कैटेगरी, तो यहाँ से आप सर्च बाय कैटेगरी कर सकते हैं, सर्च बाय ब्रांड, तो यहाँ पे ब्रांड भी कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर हमने सब कैटेगरी में एक्साइड और यहाँ पर कैटेगरी में battery सेलेक्ट कर लिया। अब इसके बाद जस्ट आपको सेव बटन पे क्लिक करना होता है। जैसे कि मैंने आपको बताया कि हर एक प्रोडक्ट का आप इमेज भी सिलेक्ट कर सकते हैं, तो यहाँ से आप इमेज भी डाल सकते हैं। एनीवे फिलहाल मैंने इमेज यहाँ पे नहीं डाला है। फिर से देखिए ये एक्साइड ऑटोमेटिक यहाँ पे लिख के आ रहा है। तो अभी मान लो कि हमारे पास एक्साइड का ही Inverter भी है, तो आप यहाँ से Inverter भी सिलेक्ट कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ से सर्चिंग का ऑप्शन बहुत ईजी वे में आ जाता है। तो ये इस तरीके से आप देखिए आप सेव करके रख सकते हैं हर एक चीज़ को। अब एक्साइड का ही अगर मान लो कि यूपीएस भी आता है तो आप यहाँ से यूपीएस भी सिलेक्ट कर सकते हैं।
तो आप जितने भी यहाँ पे प्रोडक्ट आते हैं आपको बस यहाँ पे सेव बटन पे क्लिक करते जाना है और सारे के सारे जो कैटेगरीज सब कैटेगरीज है वो आपका सेलेक्ट होता जाएगा और यहाँ पर आपके पास लिस्ट बनते जाएंगे। सेव सेव्ड का ऑप्शन आ रहा है। चलिए मैं एक कंपनी और बना लेता हूँ। यहाँ पर जस्ट आपको न्यू बटन पे क्लिक करना है और एक नई कंपनी क्रिएट करते हैं। एक आता है ओकाया करके, तो चलिए हमने यहाँ पे ओकाया ऐसा टाइप कर लिया। अब इसका जो कैटेगरी है वो आता है battery में, तो हमने battery सेलेक्ट कर लिया। बस यहाँ पे हमने नीचे सेव बटन पे क्लिक कर दिया। अब फिर से न्यू बटन पे क्लिक करेंगे और एक आता है ल्यूमिनस, तो चलिए हमने यहाँ पे ल्यूमिनस टाइप कर दिया। अब ल्यूमिनस में आपका कैटेगरी क्या है, battery का है या Inverter है, तो हमने Inverter यहाँ पे सेव कर लिया। अब फिर से अगर ल्यूमिनस का ही आपको लाइक एंट्री करनी है तो यहाँ से ल्यूमिनस आ जाएगा आपके सामने। कैटेगरी आप सेलेक्ट कर लो battery का और फिर उसके बाद सेव बटन पे क्लिक कर दीजिए। तो ये देखिए कितने सारे लिस्ट हमारे आसानी से क्रिएट हो गए। तो अब इससे फ़ायदा क्या होगा कि हम जो भी बिजनेस कर रहे हैं, किस कैटेगरी सब कैटेगरी में काम कर रहे हैं वो मेंटेन। हालांकि ये इंपॉर्टेंट नहीं है, अगर आप चाहते हैं कि मेरे को यार कैटेगरी सब कैटेगरी ब्रांड बनाने की जरूरत है, मैं बस माल खरीदूंगा, परचेज करूंगा, सेल करूंगा, आप कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन मैं आपको कैटेगरी सब कैटेगरी बनाने के लिए इसलिए बताता हूँ क्योंकि अगर ये बनाते हैं तो आप सिस्टमेटिक वे में सारी चीज़ों को ट्रैक कर पाइएगा, कौन सा ब्रांड का फ्लो है, कौन सा पे क्या मार्जिन प्रॉफिट है, ये सब मेंटेन करने के लिए आपको ये कैटेगरी सब कैटेगरी बनाना ही चाहिए। चलिए फिर से हम आते हैं अपने सॉफ्टवेयर पे। ये अभी आप समझ में आ गया। तो अब अगर हम Master Entry में जाएंगे तो दो तीन ऑप्शन हमारे क्लियर हो गए, कंपनी इंफॉर्मेशन, कैटेगरी और यहाँ पर आ गया सब कैटेगरी। अब हम नीचे आते हैं, मास्टर में ही हमारे पास एक ऑप्शन है यूनिट मास्टर का। तो देखिए यूनिट मास्टर में आपको कुछ करना नहीं है। अगर आप कोई यूनिट बनाना चाहते हैं तो न्यू बटन पे क्लिक कीजिएगा, नया यूनिट बन जाएगा। लेकिन हमने जितने भी यूनिट बिजनेस में यूज़ होते हैं, चाहे वो कोई सा भी बिजनेस हो, दुनिया के जितने भी बिजनेस है सबके यूनिट हमने ऑलरेडी सॉफ्टवेयर में डिफाइन कर रखा है। अब क्या-क्या यूनिट हो सकते हैं, जैसे कि बैग हो गया या फिर बेल हो गया, बंडल्स हो गए, बकल्स हो गए, बिलियंस ऑफ यूनिट हो गया, बॉक्स हो गया। और आपके बिजनेस में जो सबसे ज़्यादा यूज़ होता है वो है पीसेस। तो आप यहाँ पर देखिए पीसेस का हमने ऑलरेडी जितने भी यूनिट है ना ये सब डिफाइंड है, तो आपको इसमें कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप कुछ करना चाहते हैं तो न्यू बटन पे क्लिक करके कर सकते हैं। और बाकी यूनिट को आप चाहते हैं कि यार मेरे को बाकी यूनिट की ज़रूरत नहीं है तो आप डिलीट भी कर सकते हैं। देखिए यहीं पे Master Entry में आपको ऑप्शन मिलता है, यूनिट मास्टर में जाएंगे और यहाँ पर मान लो कि इस वाले आइटम की ज़रूरत नहीं है, आप इस पर डबल क्लिक करो, नीचे में डिलीट बटन पे क्लिक करो, वो यूनिट हमेशा के लिए आपके सॉफ्टवेयर से डिलीट हो जाएगा। तो ये चीज़ें क्लियर हो गई। अब हम Master Entry में जाएंगे, फिर हमारे पास एक नेक्स्ट ऑप्शन आता है टैक्स कैटेगरी का। तो टैक्स देखिए आपके अगर 18% टैक्स पे ही काम हो रहा है तो 18% लिखेंगे, 28% पे हो रहा है तो 28% लिखेंगे, 5% टैक्स पे काम हो रहा है तो 5% लिखेंगे। तो ये आप जब अपने सप्लायर से माल खरीदते हैं तो जो आपको टैक्स वहाँ पर बन करके आता है बस वही टैक्स की एंट्री आपको यहाँ पे डालनी रहती है और उसे आप डिफ़ॉल्ट भी बना सकते हैं। तो एक डिफ़ॉल्ट बन गया 18%, तो जब भी आप लोगे तो धराधर सॉफ्टवेयर 18 परसेंट ही सिलेक्ट करेगा। और कुछ अगर स्विच करना चाहते हो पाँच परसेंट में, अट्ठाईस परसेंट में, आप यहाँ से स्विच कर सकते हैं। तो टैक्स की कैटेगरी बना सकते हैं बाय डिफ़ॉल्ट। और इसके बाद आपके पास Master Entry में एक ऑप्शन मिलता है टैक्स का टाइप, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए टैक्स टाइप दो तरीके से होते हैं, तो इसलिए हमने सॉफ्टवेयर में दोनों ऑप्शन दे दिया। एक तो आप यहाँ समझ ही रहे हैं परचेस टैक्स और सेल्स टैक्स का ऑप्शन है जो कि जीएसटी में अवेलेबल है। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि नॉन जीएसटी में भी काम करना, बहुत सारे अभी हमारे बिजनेसमैन हैं, छोटे-छोटे व्यापारी हैं जो नॉन जीएसटी में काम कर रहे हैं, तो आप नॉन जीएसटी भी इससे काम कर सकते हैं। जीएसटी में जो व्यापारी काम कर रहे हैं वो जीएसटी के थ्रू मेंटेन करेंगे। तो ये यहाँ टैक्स टाइप तक आई होप कि Master Entry का सारी चीज़ें आपको समझ आ गई होंगी। इसमें आपको कुछ ज़्यादा करना नहीं रहता, सारी चीज़ें सॉफ्टवेयर में अवेलेबल रहती है, बस ऑप्शन दिखाना था इसलिए मैंने आपको दिखा दिया। सारे के सारे ऑप्शन के बारे में आपको पता होना चाहिए। अब नेक्स्ट ऑप्शन में हम देखेंगे वीडियो में प्रोडक्ट ऑर्डर सेक्शन क्या होता है, प्रोडक्ट्स कैसे बनाएंगे, सेल्समैन बहुत इंपॉर्टेंट। देखिए हर एक बिजनेस में सेल्समैन होता है, सेल्समैन का इंसेंटिव मार्जिन कैसे मेंटेन करेंगे, सेल्समैन कौन-कौन से हैं उनका सारा डिटेल आपको यहाँ पर लिख लेना है, रख लेना है। सेल्समैन का फोटो भी लगा के रख सकते हैं। तो आप फोटोज़ इमेज का ऑप्शन हमने सॉफ्टवेयर में हर जगह दिया है, सो that कि आप इमेज के थ्रू जल्दी रिएक्ट करते हैं तो आप उसको आसानी से मेंटेन कर सकते हैं। तो चलिए आज आप जान गए हैं Master Entry के कुछ पार्ट्स battery और Inverter Software में कैसे इस्तेमाल करना है, कैसे यूज़ करना है, वो आपको क्लियर हो गया होगा कॉन्सेप्ट। लेकिन फिर भी अगर आपके मन में कोई सवाल रह जाए, किसी भी टाइप का क्वेश्चन हो, क्वेरीज हो आपके बिजनेस से रिलेटेड, हमें नीचे कांटेक्ट करके ज़रूर पूछें। हमारी पूरी कोशिश होगी कि हम आपके अकॉर्डिंग ही कंटेंट रेडी करें। और सपोर्ट एंड सर्विस में तो हम नंबर वन है। सॉफ्टवेयर आप जब हमारे से लेते हैं तो हम आपको सपोर्ट एंड सर्विस भी अच्छे से प्रोवाइड कराते हैं। हमारा एक आईवीआर नंबर है double nine double five double nine zero three double zero. इस पर जब अगर आप कॉल करेंगे तो सेल्स और सपोर्ट दोनों ऑप्शन मिलेगा। आप सपोर्ट चूज़ कीजिए, वहाँ से आपको सपोर्ट हंड्रेड टेन परसेंट बहुत ही सही तरीके से हम आपको प्रोवाइड कराने वाले हैं। तो कैसी लगी आपको ये जानकारी नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं। और हमारे वीडियोस पसंद आते हैं तो हर बार की तरह लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और सब्सक्राइब भी करें। मिलते हैं नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो में।